दोस्तों, kudarti jadi बूटियों में आपका दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम दोस्तों आपके सामने एक दिव्य चमत्कारिक जड़ी बूटी लेकर आए हैं, जो कि आप देख रहे होंगे दोस्तों, यह satyanashi ka paudha है। दोस्तों इसे दोस्तों सत्यानाशी कहा जाता है। दोस्तों आप लोग जानते होंगे क्योंकि ये समस्त पूरे भारतवर्ष में पाया जाता है। भारत के हर एक कोने कोने में भी आपको मिल जाएगा, कहीं पर मिल जाएगा। दोस्तों इसको सत्यानाशी के नाम से दोस्तों जाना जाता है। दोस्तों आप इसको पहचान लें, इसकी क्या क्या पहचान होती है। दोस्तों आप देख रहे होंगे इनके पत्ते इस प्रकार से दोस्तों होते हैं, जो कि दोस्तों आप देख रहे होंगे इनमें इस प्रकार के छोटे छोटे कांटे पाए जाते हैं, जो कि आप देख रहे होंगे। यह दोस्तों बहुत ही नुकीले कांटे होते हैं दोस्तों। ये दोस्तों छूने पर ये चुभ जाते हैं। तो दोस्तों मुझे भी चुभ रहे हैं, लेकिन क्या करें, आप तक ये वीडियो बनाकर पहुंचानी है। दोस्तों आप देख लें इनको, इनमें किस प्रकार के दोस्तों फल होते हैं। ये आप देख रहे होंगे इनमें दोस्तों इस प्रकार के दोस्तों फल आते हैं, फलियां आती हैं, जो कि आप देख रहे होंगे इनमें। तो इस प्रकार से दोस्तों इनमें फल आते हैं, आप देख लें। इनमें दोस्तों काले काले रंग के सरसों के आकार के छोटे छोटे से गोल गोल बीज निकलते हैं दोस्तों, जो इनका भी दोस्तों प्रयोग होता है। तो आप दोस्तों पहचान लें किस प्रकार का होता है। ये दोस्तों ज़्यादा नहीं, एक डेढ़ फुट तक लंबा होता है दोस्तों। इसके दोस्तों इस प्रकार से पीले पीले फूल होते हैं दोस्तों, आप पहचान लें दोस्तों, ताकि दोस्तों आपको पहचानने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। दोस्तों आप इनको पहचान लें किस प्रकार का ये पौधा होता है दोस्तों, किस प्रकार के इसमें पुष्प आते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे ये satyanashi ka paudha है दोस्तों, ये सत्यानाशी के पौधे हैं। तो दोस्तों आइए हम कुछ इनके फ़ायदे दोस्तों जान लेते हैं, क्या क्या दोस्तों इनके फ़ायदे हैं, क्या क्या दोस्तों इनके बेनिफिट हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों, दोस्तों इनका पहला फ़ायदा तो यह है दोस्तों, जब हम इनके पत्ते इस प्रकार से तोड़ेंगे दोस्तों तो इनमें दोस्तों इस प्रकार का पीला दूध निकलता है, जो कि आप देख रहे होंगे। यह दोस्तों इस प्रकार से इनमें पीले रंग का दूध निकलता है। तो दोस्तों यह दूध आंखों में लगाया जाता है। दोस्तों आंखों में किसी प्रकार की बीमारी हो, चाहे वो आंखों में जलन हो या दोस्तों आंखों में जाला हो, किसी प्रकार की बीमारी हो दोस्तों, इसे आंखों में काजल की तरह लगाना है दोस्तों। तो दोस्तों आंखों के सभी प्रकार के रोग दोस्तों समाप्त हो जाते हैं दोस्तों। ये आप देख रहे होंगे इनके दोस्तों। तो दोस्तों और भी इनके फ़ायदे हैं। अब दोस्तों हम इनके कुछ फ़ायदे जानेंगे दोस्तों। इससे पहले दोस्तों आप अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों जो बेल आइकन वाली घंटी वाला बटन होता है वो दबा दें, और दोस्तों लाइक करें, शेयर करें दोस्तों, कमेंट करें। तो दोस्तों इनके आइए कुछ और फ़ायदे जान लेते हैं। दोस्तों इनके फ़ायदे इस प्रकार से हैं दोस्तों।
आयुर्वेदिक नियम अनुसार ये कफ व पित्तनाशक होता है दोस्तों। इसका दूध कृमिनाशक, वर्ण, कुष्ठ, चर्म रोग को दूर करता है। इसकी जड़ सूजन कम करने वाली, बलकारक, शुक्रवर्धक, कुष्ठनाशक, वर्णशोधक, काम शक्तिवर्धक होती है। दोस्तों, सत्यानाशी के दूध को आँखों में काजल की तरह लगाने से आँखों की सभी प्रकार की बीमारी ठीक हो जाती हैं, जैसे आँखों में जलन, जाला, आंसू आना आदि। दोस्तों, सत्यानाशी की जड़ का चूर्ण गर्म पानी या दूध के साथ लेने से खांसी व दमा में अधिक लाभ होता है। सत्यानाशी का रस व गिलोय का रस दोनों को मिलाकर पिलाने से पीलिया में लाभ होता है। दोस्तों, बुखार के लिए सत्यानाशी का काढ़ा पिलाने से बुखार ठीक हो जाता है। जिन लोगों को दांत, खाज, खुजली की समस्या हो गई हो तो सत्यानाशी के पत्तों का रस लगाने से चर्म रोग में लाभ मिलता है और इससे सफ़ेद दाग में भी लाभ होता है दोस्तों। तो दोस्तों, नपुंसकता के लिए दोस्तों, नपुंसकता के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सत्यानाशी की जड़ को आपको उखाड़ना है। और दोस्तों 50 ग्राम सत्यानाशी की जड़ को उखाड़ करके धूप में सुखा लें दोस्तों। और दोस्तों सुखा करके इसका पाउडर बना लें दोस्तों। पाउडर बनाने के बाद आपके कहीं भी नज़दीकी वट वृक्ष, यानी कहने का मतलब है बरगद का वृक्ष लगाओ। तो दोस्तों आपने 50 ग्राम की मात्रा में जड़ ली है तो दोस्तों 50 ही ग्राम की मात्रा में दूध बरगद का लेना है। और दोस्तों उनको लगभग सवा घंटे तक दोनों को मिलाकर चूर्ण को घोंटते रहना है। इस प्रकार से घोंटना है कि आपस में वो मिल जाए। और दोस्तों फिर आपको क्या करना है, आपको चने की आकार की गोलियां बना लेनी है और दोस्तों उनको सुखा लेना है। दोस्तों सुबह शाम दूध के साथ इसका सेवन करना है। तो दोस्तों नामर्द जैसी शिकायत हमेशा के लिए दोस्तों दूर हो जाएगी। दोस्तों शुक्राणु की कमी, जिन व्यक्तियों को शुक्राणु कम होते हैं या वो बच्चा पैदा नहीं कर पाते हैं दोस्तों, उनको निराशा होती है दोस्तों। और दोस्तों या कहें कि जो लोग जल्दी झड़ जाते हैं उसके लिए भी ये रामबाण इलाज है दोस्तों। धातु रोग, स्वप्न दोष, शीघ्र पतन इत्यादि बीमारी से छुटकारा मिलता है दोस्तों। अगर शरीर में कमजोरी है किसी प्रकार की, शारीरिक कमजोरी हो या कहे यौन कमजोरी, दोस्तों इस सभी को मिटाता है दोस्तों। ये बहुत ही बलकारक बूटी है, बहुत ही ताकत प्रदान करती है दोस्तों, बहुत ही ताकत। तो दोस्तों इसके आपने इतने सारे फ़ायदे जान लिए होंगे दोस्तों। और दोस्तों एक बात और कहना चाहूँगा, यदि आपको इस नुस्खे में जो मैंने एक आपको बताया है, अगर आपको बरगद का दूध नहीं मिलता है तो दोस्तों आप इनकी ये जो जड़ का चूर्ण है, इसमें आप पान का जो पत्ते का रस होता है वो भी आप मिला सकते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों बरगद का दूध मिलता है आपको तो पान का पत्ता नहीं मिलाना है, तो आपको बरगद का ही दूध मिलाना है। तो दोस्तों बरगद का दूध ज़्यादा ही उत्तम रहता है। और दोस्तों जब बरगद नहीं मिले तो आपको तब पान का रस मिलाना है। दोस्तों इनकी टैबलेट बना लेना है। जिस प्रकार से मैंने आपको बताया दोस्तों उसी प्रकार से इसे खाना है दोस्तों। इस प्रकार का दोस्तों इसमें जड़ होती है जो कि आप पहचान लें दोस्तों। ये दोस्तों इसकी इस प्रकार जड़ होती है जो आप देख रहे होंगे, आप पहचान लें दोस्तों किस प्रकार से इनमें जड़ होती है। तो दोस्तों ये छोटी जड़ है। और दोस्तों अधिक जानकारी के लिए दोस्तों और अच्छी वीडियो देखनी है आपको उसकी जड़ की वीडियो, तो दोस्तों आप हमारे लिंक पे लिंक पे जा सकते हैं दोस्तों। उसमें हमारी एक साल पुरानी वीडियो पड़ी हुई आप उसमें देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चलिए दोस्तों अब हम मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो के साथ दोस्तों, अच्छी जानकारी के साथ दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।